पूछा मैं क्यों आया? मैं इसलिए आया,
ये बहुत पुराना दोस्त है मेरा, दुबई में हमने बहुत गुलछर्रे उड़ाए।
उड़ाए हैं, तो मैं थोड़े और, अ, गुलछर्रों की कहानी यहाँ पे उड़ाना चाहता हूँ।
हाँ
और, अ, ये सारे रिश्ते अधूरे रह जाएंगे अगर हम एक ऐसे इंसान की बात ना करें जिन्होंने राज साहब से लेके इनफैक्ट Ranbir तक के लिए कंपोज किया हुआ है। जब आपकी लॉन्च पार्टी हुई Raj kapoor साहब की, तो जो गेस्ट इनवाइटेड थे उनमें से एक गेस्ट पीछे से चिल्ला रहे थे, शो अस द सिंगर।
जी जी।
वो कौन थे? <laughs>
हेलो हेलो भैया, रिवर्ब क्यों बंद कर दे? प्लीज़ रिवर्ब दे दीजिए थोड़ा सा और बढ़ा दीजिए। Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं, जब ये गाना रिकॉर्ड हुआ, मैं शायर तो नहीं, तो उसके बाद एज यूजुअल राज साहब ने पार्टी दी और म्यूजिशियंस के लिए बड़े-बड़े स्टूल्स होते थे, स्पेशली रिदम के लिए। तो उन, उन स्टूल्स पे मुझे डिम्पल को और चिंटू को खड़ा किया। और पहले राज साहब ने चिंटू को इंट्रोड्यूस किया कि मेरा बेटा है, ये पहली बार लीडिंग रोल कर रहा है, तो उसे आशीर्वाद दीजिए। और ये है Dimple do playing the title role. तो आवाज़ आ रही थी, introduce a singer, introduce a singer. नीचे देखा तो कौन खड़ा था? RD Burman <laughs>
The great R D Burman, ladies and gentleman.
with, with Bhupendra Singh, they were together. तो ये थे वो। अब मैं समझ गया तुम्हारा। हाँ।
मैं, हाँ, तो अब यहाँ से जो एक आपकी जर्नी शुरू हुई, और मैं यहाँ ऑडियंस को एक बात बताना चाहता हूँ कि, अ, ना सिर्फ शैलेंद्र जी आरडी के फेवरेट सिंगर थे, बट फेवरेट फ्रेंड भी थे। You have been, uh, buddies for so many years, right till, uh, Pancham da was there with us. And, uh, RD Burman हमेशा एक बात कहते थे शैलेंद्र जी को कि I really love your sense of rhythm, and I think ladies and gentleman that's a beautiful compliment for a singer to have. And, uh, sir, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि ये, ये तो हो गई पार्टी की बात, फिर उन्होंने आपको जब गाना दिया तो पहला गाना हमने तुमको देखा,
कौन सा? नहीं वो तो ठीक, वो तो प्रॉब्लम नहीं थी।
उसमें प्रॉब्लम तो नहीं थी, लेकिन उसकी रिकॉर्डिंग से पहले कुछ प्रॉब्लम हुई थी।
हाँ प्रॉब्लम <laughs> नहीं, प्रॉब्लम हुई थी जब काफ़ी दिनों बाद जब ये रिकॉर्ड कर रहे थे हम लोग, वो ज़माने को दिखाने का होगा ना, हे कांची हो जो होगा तुमसे प्यारा गाना। तो वो pancham ने गाना, उन दिनों कैसेट्स चलते थे, तो कैसेट पर रिकॉर्ड करके मुझे भेज दिया, बोला तुम ये गाना रिहर्सल कर लो, दो दिन बाद हम इसकी रिकॉर्डिंग करेंगे। तो मैं अपनी फैमिली के साथ बैठ के गाना, मैंने सुनिए pancham का गाना which I am going to record. तो गाना शुरू होगा तुमसे प्यारा गाना, ये नेपाली टच था इसमें, हमको तो तुमसे कांची। उसके बाद अंतरा जब शुरू हुआ तो उसमें यहाँ से लेके वहाँ तक लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी गालियाँ, बुरी बुरी गालियाँ, क्योंकि वर्ड्स लिखे नहीं थे जब।
मजरूह साहब लिखा नहीं था जब, आपको डमी वर्ड्स तो चाहिए होते हैं हमको, तो जो पहली गाली शुरू हुई ऐसी ज़बरदस्त, और मेरे घर वाले माँ बाप सब परेशान कि ये क्या है। मैं लेके भागा अंदर बेडरूम में, बोला, फिर फ़ोन किया उनको, उन मोबाइल से होते नहीं थे। बोला pancham ये क्या आपने भेज दिया? बोला क्या, क्या हुआ? मैं बोला गालियाँ, तो मालूम नहीं मैं वर्ड्स में गाली देता हूँ। मैं मरवा दिया आपने मेरे पेरेंट्स के सामने। बोला पागल है। फिर और दो गाली दी मुझे, तो सबके सामने क्यों सुना? तो मैंने, मुझे क्या मालूम कि गाली से भरा हो गया। उसके बाद मैं कभी भी pancham का गाना फैमिली के सामने सुनता नहीं था टिल it was recorded. तो वो ऐसे थे वो pancham. <laughs>
सर, और एक, एक और मैं सवाल ये पूछना चाहता हूँ, क्योंकि एक जो फेज़ उनकी लाइफ में आया, मतलब सच अ लाइवली पर्सन, और एक फेज़ ऐसा आया जब, अ, इंडस्ट्री में, अ, उनके बाईपास सर्जरी के बाद ऑलमोस्ट इंडस्ट्री ने ही उन्हें बाईपास कर दिया। तो वो फेज़ जिसमें आप उनके साथ खड़े रहे एकदम, मतलब and we really as fans appreciate you for that, तो वो उस फेज़ के बारे में अगर आप कुछ बता सकें।
देखिए, मैं एक ही बात कहूँगा कि you know what started as a singer composer relationship culminated into a beautiful, beautiful friendship. ऐसा दौर था कि he was very depressed है ना, क्योंकि कई लोगों ने छोड़ दिया था, उनको काम देते नहीं थे, और उनको एक फिल्म मिली तो उन्होंने फ़ोन करके बुलाया कि तू आ जा घर पे, गाने सुनाता हूँ। तो मैं गया तो मुझे गाने सुनाए। वो फिल्म थी 1942 लव स्टोरी। बता, बता कैसे है गाने, मतलब इतने बकवास गाने हैं, इतने, ये मतलब ये क्या गाना बनाया आपने, मतलब क्यों, क्यों, मतलब इतने गंदे गाने बनाए आपने, ऐसा लगता है कि पोइट्री बोल रहे हैं बच्चे, पोइट्री बोल रहे हैं, एक लड़की को देखा ऐसा लगा वैसा, ये क्या गाना, ऐसा गाना होता है। तो वो शौक, पर तुझे पसंद नहीं आया? मतलब बिल्कुल नहीं। मतलब क्यों? मतलब क्योंकि आपने मुझे एक भी गाना नहीं गवाया इसमें। अरे यार मैं अभी मेरी चलती नहीं है, वो तो तेरे मालूम है प्रोड्यूसर में। बोला अभी ठीक है बहाने, लेकिन एक बात बता दूं, कमाल के गाने हैं, they are fabulous songs, बहुत अच्छे हैं। एंड then he said देखना शैलू, मैं इस फिल्म से I will come back. I said definitely, but unfortunately he didn't live to see the success of that film.
Absolutely. And in fact sir, मैं एक चीज़ ये कहूँगा कि जो फेज़ उन्होंने देखा है उसके बाद अगर 1942 आया है, I mean it's evident that you know a man is not finished when he is defeated, a man is finished when he quits, and RD Burman never quit.
Absolutely right. He never quit. But he was very lonely and depressed. I guess everyone goes, goes through that phase, you know, sometime in life, you know.
Absolutely. So sir, now we have a request from the audience.
नहीं, नहीं, किसी ने नहीं बोला कुछ, तू अपने मन से बोल रहा।
नहीं, मुझे, मुझे वो, मैं जाता हूँ पीछे जाता हूँ तो लोग मुझे बोलते हैं, और मेरी आप तो फिर मे, मेरी तरफ से रिक्वेस्ट मान लीजिए आप, क्योंकि, अ, बॉबी के गाने तो हुए, do we want, और आप देख लेते हैं ऑडियंस के क्या रिएक्शन है, do we want खेल खेल में?
अच्छा, तुम तो यहीं घूम रहे थे, पीछे कब गए?
Can we have the song please sir, please for Bangalore?
देखिए क्या होता है कि जो भी सिंगर उन दिनों जिसको ब्रेक मिलता था उसका एक ही लक्ष्य होता था कि मैं जल्दी से जल्दी कब pancham दा के लिए गाना गाऊं। और मुझे मौका मिला खेल खेल में, तो मेरा पहला गाना था pancham दा के लिए इस फिल्म का।